घर में भगवान, आप ये महसूस करें कि आपके घर में बच्चा आ रहा है, आपके घर में मेहमान आ रहे हैं, तो वैसे घर को सजा के रखना है। एक तो गृहस्थ के लिए और दूसरा जो है वैष्णव के लिए।
हम्म।
मतलब जो मठ मंदिर है वो 27 तारीख को मनाएंगे और गृहस्थ लोग जो हैं वह 26 को मनाएंगे।
हम्म।
दिन में आठ बजकर बीस मिनट से समाप्त होकर अष्टमी तिथि लग जाएगी तथा रात्रि में नौ बजकर दस मिनट से रोहिणी नक्षत्र भी प्रारंभ हो जाएगी।
हम्म।
और रात्रि में बारह बजे के बाद जो है अच्छे से पूजा पाठ, आराधना, अभ्यर्चना और इनके निमित्त जो है आप जितना मिश्री है, मलाई है, जो हमारे लड्डू गोपाल को पसंद है, फल है, फूल है जी, मक्खन है, दही है, जितनी जो चीज़ें हैं, तो रावड़ी है, इन सब चीज़ों का व्यवस्था कराकर सब।
मक्खन। नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Janmashtami आने वाली है, लेकिन हर साल जो है ना janmashtami के मौके पर ये थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है कि आखिर किस तारीख को है और साथ ही ये व्रत किस तरीके से करना है, अ, किस तरीके से फास्ट करना है और साथ ही क्या इस दिन सावधानियां बरतनी है, सब कुछ, अ, जो है वो बत-, बताने के लिए bihar के जाने माने ज्योतिषाचार्य Dr Sripati Tripathi जी होंगे। अ, सर, सबसे पहले News4Nation में स्वागत है।
जी, आपको भी नमस्कार और सभी दर्शकों को नमस्कार। जी
हाँ, सबसे पहले कब है janmashtami?
जी, janmashtami जो है वह 26 तारीख को है।
हाँ।
आइए इसके मुहूर्त के बारे में बता दें, क्यों जनमानस में ऐसी भ्रांतियां हैं कि 26 को मनाई जाएंगे कि 27 को मनाई जाएंगी। हमेशा से दो दिन मनाया जाता है, एक तो गृहस्थ के लिए और दूसरा जो है वैष्णव के लिए।
हम्म।
मतलब जो मठ मंदिर है वो 27 तारीख को मनाएंगे और गृहस्थ लोग जो हैं वह 26 को मनाएंगे।
हम्म।
आइए मुहूर्त की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल।
पंचांग सामने, पंचांग की बात करें तो पंचांग में लिखा है कि 26 अगस्त सोमवार के दिन सप्तमी तिथि दिन में आठ बजकर बीस मिनट से समाप्त होकर अष्टमी तिथि लग जाएगी तथा रात्रि में नौ बजकर दस मिनट से रोहिणी नक्षत्र भी प्रारंभ हो जाएगी।
हम्म।
इस प्रकार अष्टमी तिथि रोहिणी नक्षत्र के युति से जयंती योग बन रहा है।
हम्म। हम्म।
शास्त्रों में बुधवार तथा सोमवार को बहुत ही पुण्य फलकारक बताया गया है। लिखा है, शास्त्रों का वचन है कि किम पुनर्बुधवारेण सोमे नापि विशेषतः। अतः स्मार्त गृहस्थों के लिए 26 अगस्त को श्री कृष्ण janmashtami का व्रत मनाना पुण्य फलकारी होगा। अपने को विशिष्ट समझने वाले, मतलब वैष्णव जन जो हैं वह औदिक अष्टमी एवं रोहिणी में 27 अगस्त मंगलवार को श्री कृष्ण जन janmashtami मनाएंगे। वस्तुतः यह दो दिन का ही पर्व है और दोनों दिन के मुहूर्त के बारे में, दोनों दिन के बारे में पर्याप्त प्रमाण हमारे शास्त्रों में है।
हम्म।
और एक चीज़ है कि आपने कहा कि गृहस्थ जो लोग हैं वो 26 को करें और 27 को जो है वो वैष्णव लोग कर, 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 करने का है। तो कई लोग ये जानना चाहते हैं वैष्णव मतलब क्या, जो पंडित जी हैं या जो मंदिरों में रहते हैं वो करेंगे 27 को, इसको लेकर थोड़ा।
जी, जैसे वैष्णव जो है, जो जहाँ पे मठ मंदिर है, कृष्ण भगवान का मंदिर है, जो साधु जन जो है, है ना, उन लोगों को वैष्णव बोला जाता है, है ना। और गृहस्थ वाले जो लोग हैं, जो परिवार के साथ रहते हैं, जिनका दाम्पत्य जीवन है, तो वो लोग जो करेंगे वो 26 तारीख को करेंगे।
हम्म।
तो 26 को पूरे दिन उपवास करेंगे, प्रातःकालीन ही एकदम स्नान ध्यान करके लड्डू गोपाल को आमंत्रित करेंगे, बुलाएंगे। इनके अवतरण दिवस, भगवान कृष्ण के अवतरण दिवस के रूप में यह दिन मनाया जाता है। तो सायंकालीन एकदम सज धज के भगवान कृष्ण के लड्डू गोपाल को पूरा सजा के लग, लगेगा कि भगवान साक्षात आज ही आ रहे हैं।
हम्म।
और रात्रि में 12 बजे के बाद जो है अच्छे से पूजा पाठ, आराधना, अभ्यर्चना और इनके निमित्त जो है आप जितना मिश्री है, मलाई है, जो हमारे लड्डू गोपाल को पसंद है, फल है, फूल है जी, मक्खन है, दही है, जितनी जो चीज़ें हैं, तो रावड़ी है, इन सब चीज़ों का व्यवस्था कराकर सभी चीज़ों का भोग लगाया जाएगा और इस दिन जो है गृहस्थ पूजा करेंगे।
मक्खन। हाँ ठीक है। हाँ, आपने कई चीज़ों का जो है जिक्र किया, ये चीज़ें होनी चाहिए, ये चीज़ें होनी चाहिए। मैं ए, ए, दो सवाल एक साथ मिला देता हूँ। एक, जिन्हें व्रत करना है उनके लिए सरल तरीके से, देखिए दो तरीके से व्रत करते हैं। एक तो निर्जला रहते हैं, 12 बजे के बाद वो तोड़ते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि फल खाते हैं, उस तरीके से व्रत करते हैं। और तीसरे ये लोग हैं कि भगवान और लड्डू गोपाल में श्रद्धा तो है लेकिन, अ, किसी कामकाजी के, अम, बज-, कामकाज की वजह से वो व्रत नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो लोग व्रत नहीं कर पाते हैं वो क्या करें, और बहुत ही, अ, जो है वो सुबह से लेकर रात तक का दिनचर्या कैसा होना चाहिए कि श्री कृष्ण खुश हो जाएं?
जी, सबसे पहले चूँकि जो लोग नहीं करना चाहते हैं, नहीं करना तो वो चाहते हैं, लेकिन परिस्थितियां ऐसी बन पड़ी हैं, पहले से उनका प्रायोजित कार्यक्रम है, तो चूंकि वो खाएंगे नहीं तो फिर बाहर काम कैसे करेंगे, तो उन लोगों के लिए निश्चित रूप से उनके लिए एहतियात है, आज के दिन शुद्ध भोजन करें।
हाँ। हम्म।
शुद्ध भोजन में जिसमें लहसुन प्याज ना हो, आप जो है घी का प्रयोग ज़्यादा करें और सेंधा नमक का ज़्यादा प्रयोग करें और प्रयास करें काला वस्त्र न पहने और मन में श्री कृष्णम शरणम मम, भगवान कृष्ण के मंत्रों का मन ही मन दिन भर रात भर जपा जप करते रहें, आप देखेंगे कि आपको लाभ मिलेगा। दूसरा प्रश्न है कि कैसे पूजा पाठ करें। देखिए, जैसे घर में भगवान, आप ये महसूस करें कि आपके घर में बच्चा आ रहा है, आपके घर में मेहमान आ रहे हैं, तो वैसे घर को सजा के रखना है। घर की पूरी तरह से पवित्रता होनी चाहिए, शुद्धिकरण हो जाना चाहिए, पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव होना चाहिए और घर के ईशान कोण में पूजा स्थान में अच्छे से आसनी पे या बड़े से किसी चौकी हो उस पे भगवान लड्डू गोपाल को आप चाहें तो चांदी का, सोना का, जो आपकी उपलब्धता है, क्योंकि भगवान जो है लड्डू गोपाल तो भाव के भूखे हैं, वो सामग्री में और किसी वस्तु में नहीं है। तो निश्चित रूप से ऐसे चीज़ों को सजाएं और जितना हो सके, लिखा है कि फले न फल प्राप्ति साथ, जो आप पूजा पाठ कर रहे हैं उसमें इनके निमित्त जितनी चीज़ हैं भगवान, हाँ जितनी अपनी शक्ति हो, इसमें जो कोई भी पूजा पाठ हो इसमें कर्ज लेकर पूजा पाठ नहीं करना चाहिए और अपने घर में करना चाहिए।
समर्थ जितना है आपसे। हम्म।
प्रयास करना चाहिए कि किराए का घर नहीं हो, कहीं बाहर में ना करे। अगर ऐसा है तो आप मंदिर में जाके आप काम पूजा पाठ कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है, भगवान जो है वह तो आपके भाव के भूखे हैं। अब देवताओं का वास तो मंत्रों में है, तो निश्चित रूप से आज जो है इस भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का जप करें, उनके प्रति अपने आप को समर्पित करें और आने वाले साल तक जरूर प्रण करें कि भगवान श्री कृष्ण के जो भी दिखाए हुए मार्ग हैं उस पर बढ़ेंगे और जनहित में काम करेंगे, लोगों की भलाई के लिए काम करेंगे, किसी को परेशान नहीं करेंगे। ऐसी मनोभावना के साथ अगर पूजा पाठ करेंगे तो निश्चित रूप से भगवान लड्डू गोपाल जो है, भगवान कृष्ण जो है प्रसन्न होंगे और आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करेंगे।
एक आखिरी सवाल, अम, janmashtami करने का फ़ायदा अगर आपके हिसाब से देखा जाए तो क्या है इस कलयुग में, इस दौर में?
देखिए, भगवान जो है, भगवान कृष्ण सर्वव्यापी हैं और सर्वमा जी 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 और सर्वमान्य है।
वैसे तो एकादशियाँ भी होती हैं।
तो भगवान कृष्ण के janmashtami का व्रत करने से आपके जन्म जन्मांतर के जो पाप हैं, जो कष्ट हैं, जो संचित आपके पाप हैं, जैसे आप देखिएगा कोई चीज़ पहले से कंप्यूटर में रखे हैं और आप इरेज बटन, डिलीट बटन आप दबा देते हैं और वह साफ हो जाता है।
हम्म।
जैसे आपका कपड़ा गंदा है और आप वॉशिंग मशीन और ड्राई क्लीनर्स में दे के आप गंदे को, कपड़े को बिल्कुल साफ कर लेते हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे मंदिर में जाते हैं, मंदिर में क्यों जाते हैं, क्यों पूजा पाठ करते हैं? मंदिर में इसलिए जाते हैं कि वहाँ पे परमात्मा का वास है, भगवान कृष्ण का वास है और हमारी आत्मा जो है छोटी शक्ति है, वहाँ पे जाके मंदिर में जाके सिंक होता है, रिफ्रेश होता है और आदमी बोलता है बहुत अच्छा फील कर रहे हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे गंदे कपड़े वॉशिंग मशीन में साफ हो जाते हैं और चमक जाते हैं, उसी प्रकार janmashtami के दिन अगर आप व्रत करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो आपके जो है कायिक, मानसिक और जो वचन से भी है, वाचिक भी, किसी भी प्रकार के कोई भी पाप है तो आपके नाश होते हैं और रिजुविनेट होते हैं, मतलब आने वाले वर्षों के लिए फिर आप एक नए एनर्जी के साथ आगे बढ़ते हैं और आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। कोई पूजा पाठ आत्मबल देता है, शुद्धिकरण करता है, आपकी आत्मा को ठीक करता है और आपके कार्यों में सफलता का वो बहुत बड़ा मुख्य माध्यम बनता है। तो कृष्ण janmashtami आपके पाप को धोने का, आपके कष्ट को धोने का, आपको नए जीवन में नए प्रवेश करने का और आपको मजबूत बनाने का यह काम करता है
और आध्यात्मिक मार्ग में आगे भी बढ़ाता है।
जी जी बिल्कुल।